Class ninth student, यहाँ पर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सीरीज में है और क्वेश्चन है कि find the area of two sides of which are eight centimetre and eleven centimetre and the perimeter is thirty two centimetre. Student, question को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे बताना चाहूँगा कि यदि और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दे, आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Link दिया हुआ, वहाँ से क्लिक करके आप स्टडी कर सकते हो, या यहाँ पर जो आई बटन बनकर आता है आप उसे क्लिक करके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और अन्य चैप्टर्स के प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। क्वेश्चन है कि यहाँ पर हमें दो साइड गिवन है, हमें perimeter गिवन है, हमसे ये कहा जा रहा है कि हमें उस triangle की एरिया बतानी है। तो सबसे पहले देखो बेटा, यहाँ पर एक साइड नहीं दी है, तो let see जो थर्ड साइड है, let third side B is equal to x कर लो, या मैं तो ये कहूँगा कि इसे सी कर लो। और मेरे को ए गिवन है, ए कितना है eight centimetre, बी कितना है eleven centimetre, और मुझे perimeter दिया हुआ है, perimeter of triangle वो दिया हुआ है बेटा थर्टी टू सेंटीमीटर। आप जानते हो perimeter ऑफ the triangle का फॉर्मूला क्या होता है? Very good, sum of the sides होता है। तो यहाँ पर आपने a plus B plus C is equal to thirty two centimetre कर दिया, तो a पर एट है और इधर इलेवन और plus C is equal to thirty two centimetre. अब ये नाइनटीन हो गया, C is equal to thirty two, तो थर्टी टू और ये नाइनटीन इधर आएगा तो माइनस कर दो, ट्वेल्व से नाइन गया कितना हुआ थ्री हुआ, और टू से वन, तो जो c की वैल्यू आ गई थर्ड साइड कितनी हो गई थर्टीन हो गई। अब हमें सबसे पहले यहाँ पर जब तीन साइड्स दी हो किसी triangle की तो हेरोन फार्मूला यूज करते हैं। तो यहाँ पर आएगा सेमी perimeter. सेमी perimeter का मतलब होता है जो perimeter होता है उसका जस्ट हाफ करते हैं, A plus B plus C upon two करते हैं, बट यहाँ पर perimeter गिवन है तो thirty two upon two is equal to sixteen centimetre हो गया। जो एस आया, सेमी perimeter को एस से डोनेट करते हैं, सिक्सटीन सेंटीमीटर हो गया। Area of a triangle according to Heron formula S, S minus A, S minus B, S minus C. S कितना है? S हमारे पास सिक्सटीन हो गया, तो सिक्सटीन माइनस एक तो एट आया था, सिक्सटीन माइनस इलेवन हुआ, और जो C की वैल्यू आई सिक्सटीन माइनस थर्टीन कर देंगे।
Therefore sixteen, sixteen minus eight eight, sixteen minus eleven five, sixteen minus three is equal thirteen is equal to three. अब देखें यहाँ पर बेटे टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, इस सिक्सटीन का फैक्टर लिख दिया, टू टू जा फोर, टू जा एट, इसका प्राइम फैक्टर। आफ्टर that यहाँ पर फाइव और थ्री आ गया। इस टू से, इस टू से, इस टू से कितना आ रहा है, एक टू फिर दो और ये थ्री टू के ग्रुप बन गए, लेकिन बाकी के ग्रुप नहीं बन रहे हैं तो उनको आप अंदर ही रखेंगे। और सेंटीमीटर स्क्वायर, टू टू जा फोर, टू जा eight, under root fifteen centimetre square. इस तरह से स्टूडेंट इन क्वेश्चन को किया जाएगा। इस तरह के हेरोन फार्मूला जब भी होंगे, जब भी थ्री साइड्स दी होगी आप हेरोन फार्मूला लगाएंगे। आपको बेस इंटू हाइट दिया होगा तो one upon two base into height लगाएंगे। इक्विलेटरल triangle का अगर आपसे एरिया पूछता है तो under root three upon four side whole square लगता है। इन फार्मूला को आप लर्न करें और लर्न करके इसे दिमाग में रखें कि कब कौन सा फार्मूला कहाँ पर एप्लीकेबल होता है। Thanks to watch.